हम आज protein synthesis के बारे में पढ़ेंगे। प्रोटीन शब्द जेजी मुल्डर ने दिया था। प्रोटीन अणु अमीनो अम्ल के बहुलक होते हैं, जो पेप्टाइड बंधों के द्वारा जुड़कर के polypeptide श्रृंखला बनाते हैं। प्रोटीन सजीवों के लिए सबसे महत्वपूर्ण पदार्थ होता है। वो न केवल संरचना बनाते हैं, बल्कि उन एंजाइमों का भी निर्माण करते हैं, जो जो शरीर के अंदर चलने वाली जो जैव रासायनिक क्रियाएँ हैं, उनको संचालित भी करते हैं। प्रोटीन संश्लेषण एक निश्चित क्रम में डीएनए पर लिखे हुए जेनेटिक कोड के द्वारा नियंत्रित होता है। इस कोड को त्रिक कोड या ट्रिपलेट कोडोन कहते हैं। इस क्रिया में केंद्र के डीएनए पहले से, पहले mRNA बनाता है, फिर mRNA से ribosome पर प्रोटीन का संश्लेषण होता है। इसे समझने के लिए कई कंसेप्ट दिए गए। एफएससी क्रिक ने one way flow of information concept दिया है, जिसे सेंट्रल डॉगमा कहते हैं। इस सेंट्रल डॉगमा में जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है, ये डीएनए डीएनए से mRNA बनता है, मैसेंजर आरएनए, फिर उसके बाद में ये translation से फिर protein synthesis होती है ribosome के ऊपर। इसीलिए ribosome को प्रोटीन फैक्ट्रीज कहा जाता है। इसको हम एक वीडियो के द्वारा भी देख सकते हैं, जैसे कि ये एक सेल है, एनिमल सेल, जिसके ऊपर ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है पिंक कलर की। उस ये सेल के अंदर ये सेल ऑर्गेनेल हैं। सेल ऑर्गेनेल के अंदर सबसे महत्वपूर्ण होता है nucleus, और वो उस nucleus के अंदर ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में ये छिद्रों के द्वारा अब न्यूक्लियोप्लाज्म में पहुंच गए। न्यूक्लियोप्लाज्म में ये क्रोमोसोम या गुणसूत्र होते हैं जो डिप्लॉयड अवस्था में होते हैं, और वो एक क्रोमोसोम डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन से मिलकर बनते हैं। हिस्टोन प्रोटीन इस प्रकार से लड़ियों के रूप में पाई जाती है और उस पर ये डीएनए कुंडलित अवस्था में पाया जाता है। डीएनए डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होती है, सीढ़ी के समान संरचना, जिसके ऊपर जीन पाए जाते हैं। ये न्यूक्लियोटाइडों से मिलकर बनती है। जीन अनुवांशिक लक्षणों के वाहक होते हैं। अब इस डीन डीएनए से जब आरएनए बनता है तो वो उसके लिए आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम की आवश्यकता होती है। ये पॉलीमरेज एंजाइम डीएनए की लड़ी को बीच में से तोड़ते हुए और एक नए स्ट्रैंड का निर्माण करता है, जिसे mRNA कहते हैं। ये mRNA ठीक इसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड होता है, जो एक लड़ी पर डीएनए की एक लड़ी होती है उसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड होता है। mRNA बनने के बाद में इसमें इस मैसेंजर आरएनए में कुछ टुकड़े खंड ऐसे भी होते हैं जो अनावश्यक होते हैं, जो जरूरी नहीं होते, उन अनावश्यक टुकड़ों को बीच में से काटना जरूरी होता है, जैसे इस प्रकार से ये कट करके ये जो दोनों जुड़ गए। अब ये mRNA तैयार हो गया है, मैसेंजर आरएनए। अब ये nucleus से निकल करके, nucleus छिद्र से निकल करके और ये cytoplasm में आएगा। cytoplasm में जाकर के ribosome के पास जाएगा और ribosome की दो यूनिट होती हैं, स्मॉल यूनिट और लार्ज यूनिट। इन दोनों यूनिटों के बीच में वो फंस जाएगा और वहां पर tRNA होता है, एक दूसरा आरएनए होता है tRNA, ट्रांसफर आरएनए। उस ट्रांसफर आरएनए इन कोडोन को, इन सूचनाओं को वो एंटीकोडोन के रूप में ट्रांसलेट करता है और ट्रांसलेट करने के बाद में फिर उसी हिसाब से, उसी सूचना के अनुसार उस अमीनो अम्लों को cytoplasm से पकड़ पकड़ करके और ribosome के पास में लाता है। और ये अमीनो अम्ल ribosome के पास में आकर पेप्टाइड बॉन्डों से जुड़ते चले जाते हैं और पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़कर के एक लंबी पेप्टाइड श्रृंखला बनाते हैं। ये पेप्टाइड श्रृंखला प्रोटीन की श्रृंखला होती है। इससे सबसे पहले सरल प्रोटीन बनती है, उसके बाद में फिर ये जब कुंडलित हो जाती है तो फिर इसे कॉन्जुगेटेड प्रोटीन बनती है। इस प्रकार से ये एक प्रोटीन का निर्माण इस सेल के अंदर होता है सेंट्रल डॉगमा विधि से। ये प्रोटीन बन गई और प्रोटीन के आधार पर ही जीवों के जो फिनोटाइपिक लक्षण हैं वो उसके आधार पर ही वो निर्धारित होते हैं। इसकी मैकेनिज्म को समझने के लिए हम ये चार पांच इसके स्टेप हैं उनको समझना जरूरी होता है। उन एक निश्चित क्रम में चलते हैं, जैसे कि ट्रांसक्रिप्शन, जैसा कि हमने अभी देखा कि mRNA का संश्लेषण सबसे पहले ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है, डीएनए डीएनए से mRNA बनता है जिस पर एक विशेष प्रकार की सूचनाएं होती हैं। उसके बाद में translation होता है। Translation का मतलब है कि वो उसके mRNA से फिर tRNA उसको ट्रांसलेट करता है। उस पर उसके बाद में अमीनो अम्लों का सक्रियण होता है। अमीनो अम्लों के सक्रियण के लिए एक ईटीपी की जरूरत होती है। अमीनो एसाइल सिंथेटेज एंजाइम की उपस्थिति में ये अमीनो अम्ल सक्रिय हो जाते हैं। उसके बाद चौथा चौथा स्टेप है tRNA से अमीनो अम्लों का संलग्न। tRNA से अमीनो अम्लों का संलग्न तभी होता है जब वो एक्टिवेट होते हैं, और इसके बाद में अमीनो अम्ल टीआर एक्टिवेटेड जो अमीनो अम्ल हैं वो tRNA से जुड़ करके टीआरए सिंथेटेज की उपस्थिति में अमीनो अम्ल tRNA कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं। उसके बाद पेप्टाइड श्रृंखला का प्रारंभन होता है। mRNA का प्रारंभिक कोड एयूजी होता है। इस कोड से मिथायोनिन अमीनो अम्ल का को ribosome पर ला करके polypeptide श्रृंखला का प्रारंभन करता है और फिर उसके बाद पेप्टाइड श्रृंखला का दीर्घीकरण होता है, यानी उसके अंदर अमीनो अम्ल जुड़ते जाते हैं, ए साइड पर प्रवेश करते हैं और पी साइड पर वो निकलते जाते हैं और जुड़ते जाते हैं। पेप्टाइड श्रृंखला का समापन होता है यूएए या यूएजी से। इस प्रकार से ये प्रोटीन का।